यह देखो दोस्तों यह है बे सहारा पशू और मैं बताऊंगा आपको कि इसमें जो टैग भी लगे हुए हैं वो भी काटके रखे हुए हैं यहां देखी यह आप देख सकते हैं हेलो गाइस कैसे आप सभी उमीद करता हूं अच्छे होंगे तो मैं भी अच्छे हूं तो आज हम जा रहे हैं घर बापिस हम थे आयो चतरी तो आज हो गए है 9 से 10 दिन तो आज हम जा रहे हैं घर बापिस और मेरे साथ में है biggest और छोटा लक्षू करन जो है वो करण पिछले कर चले गया था बापिस अपने मामों के साथ तो आज हम भी जा रहें बापिस तो गाइज स्नोफॉल के कारण जो हमें भी थोड़ा सा पैदल आना पड़ रहा है करीब दस कर मिनित का जो रास्ता है हमारा तुम पैदल आ रहे हैं तो रास्ते में मुझे मिला जो पुराने जमाने में होता था गराट आज कल तो यूज बहुत कम होता है लेकिन मैं आपको भी दिखा दूँ कि गराट कैसे होते थे पहले के जमाने में क्या करते थे जो अब इसका यूज नहीं होता है तो मैं दिखाता हूँ आपको तो गाइज देख सकते हैं आप ये गराट के लिए पानी जा रहा है नीचे ये पिछे से आ रहा है कुल के जरीए पानी आता है आगे और यहां से अभी तो बंद कर रखा है तो जब इसको उपर उठाएंगे जो डंडा लगा हो इसको इदी उपर उठाएंगे तो पानी अंदर जायागा सारा तो फिर उसके सारे फिर पानी जोर से जाता इनीचे तो गराट चल पड़ता है तो अभी तो बंद है ना जिखाता हूं आगे से तो गाइज देख सकते हैं आप ये जो ये घूमता है पुरी चक्की जो दिखा रहा हूं आपको अब नंदर का दिखाता हूं आपको कैसे काम करता ये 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 याप गाएज की ऊपर से अनाज डालते हैं ओर यह है पुराने जमाने की द YOUR होट शो जो पर बेकार हो चुके हैं सो गाइज तिन चार दिन बारिश और वर्फबारी के बाद आज का मौसम जो है बहुत ही सुवाना है आज तो ऐसा लग रहा है जैसे बहुत ही ज़्यादा गर्मी आ चुकी है आप देख सकते हैं पसीना पसीना हो गया हूँ थोड़ा एक्चुल में यह है कि वी यहां पर थो तो अभी चल रहा था मैं पैदल तो बाकी जो मेरे बच्चे है और मेरी वाइफ है वो आगे जा रहे हैं तो मैं आज का मौसम दिखा देता हूं थोड़ा सा सो गाइज देखिए विराना वाग पांच किलोमेटर है यहां से एक्चुल में हमने विराना वाग पहुंचना है तो आज का मौसम मैं दिखा रहा हूं आपको देखिए कैसे आसमान में बिल्कुल साफ मौसम एकदम आप देख सकते हैं उपर उपर वर्फ वारी अभी वी वर्फ जो जमी हुई है अभी वी है आप देख सकते हैं यह है आज का जो छतरी का मौसम आज का व्यूव जो नीच यह कैसे बैठ चुके हैं थक हार के लेक्चु हेलो कर हेलो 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 है मुझे नहीं बोलता थक गया यह मेरी वाइफ है लेख सकते हैं आप कैसे थक चुके हैं अभी बैठे हुए रस्ट पर तो क्या खाएगा भी आगे शौब भी है खाएगा कुछ बोल भी अर बोलता नहीं अब तो बोलती बंद होगी जैसे इसकी फोटर ले लेता हूं मैं न हाँ शाबाश और यह लक्षु लगा हुआ है हैंड पंप फिंचने जहुर लग रहा है इसमें है है हो गया है है सुगाइज हम चल रहे हैं पैदल देख सकते हैं आप जो यह उपर दिख रहा है मंदिर हमारा प्रभू खुडिजल जी का और मैं और मेरी वाइफ और बच्चा लक्षु हम जा रहा हैं पैदल अभी भी गाड़ी नही मिली तूपर देखिए यहां तक पहुंचना है हमें अभी तो चलो चलते हैं ठक भी गए हैं बहुत ज्यादा तो दोस्तों स्नोफोल के बाद जो हमारा जो कामकाज रहता है तो हम उसको करने जा रहे थे अपने बगीचे में तो आज हम कर रहे थे सपरे तो उसे पहले मैं आपको दिखा दूए और मैं एक गंबिर वीष्य परचर्चा करना चाहूंगा कि जो हमारे बेसारा पशु है तो उसको मैं आगे वीडियो में बताऊंगा आपको कि क्या कैसे कैसे हैं वह जैसे भी होगा तो बता देंगे तो उससे पहले मैं बताना चाहूंगा कि आपको यह हमारे पीछे बगी चाप न सेव का तो सनोफॉल के कारण कुछ ऐसा हुआ कि वही हमारे जो पेड वो सारा गिर गया नीचे और इतना बड़ा पेड है कि मैं दिखाऊंगा आपको तो दोस्तो स्नोफॉल से हमारा जो ये पेड है देखिए गिर गया पूरा ये आप देख सकते हैं ये करण जो लगा हुआ है सेव काटने में अब थोड़ा इसको काटना ही पड़े गए यहां से उठा के अब लकड़ी के काम आएगा तो देख सकते हैं आप कितनी मुटी जड है थी इसकी सारी निकल गई उखाड के वर्फ ने नीचे डाल दिया इसको आप देख सकते हैं या उपर भी एक और टैनी बड़ी जैसी उपर जहां ममी लेगे वह काम सो गाइस यार मेरे पेड में देखिए ये कौन सा बीमारी आ गया है पता नहीं चल रहा है ये देखिए क्या करना चीम करें इसके लिए मैं सुगाई जो आपको यह सहरा पुष्चि दिख रहे हैं इसके लिए यह जो हमारे यांपे हैं यह हमारी सार पुष्च ऑण कर यह पर यहांरнее देखिए आप 15-20 पशू जो है अभी भी यहां पे हैं दूसरी जगह में भी है इतने जो है जैसे एक जूंड जूंड बनके रखा हुआ है इनका दूसरी जगह भी है उधर आगे भी मिलेंगे आपको तो मैं वीडियो में तो अभी नहीं दिखा पाऊंगा उनको लेकिन हमार कि सरकार के जितने भी जो अधिकारी है बड़े लोग हैं मेरी यदि वीडियो को देख रहे होंगे तो मुझे बताइएगा कि हमें क्या करना चाहिए ताकि हम इन पशूं को एक आस्रा दे सकें इनका स्थाई समाधान कर सकें तो देखिए कैसे ठंड में उपर देखिए बर कितनी है आप सोच सकते हैं कि रात को यदि हम भी कहीं बाहर बैठेंगे दो गंटे भी बैठेंगे तो ठंड में कैसे हालत खराब हो जाती है तो यह तो पशू है बेजवान यह देखो दोस्तों यह है बे सहारा पशू और मैं बताऊंगा आपको कि इसमें जो टैग भी समाधान कुछ हो तो हमें बताईए करेप्या सभी जो हमारे बड़े अधिकारी होंगे मेरी वीडियो को देख रहे होंगे तो मुझे बताईएगा कि इसका क्या समाधान होना चाहिए आप देख सकते हैं यहां पर कितने डंगर है लगवग एक दो तिन चार पांच छे साथ साथ 9 10 11 12 13 13 15 15 15 यहीं पर हैं दुसरे जो क्येत में गुश चुके हैं तो 15 डंगर यहीं पर है और आप बताई आसे ही यहां पे दूसरी जेगा भी हमारे कुछ गौशाला में भी है तो जो गौशाला जो चला रहे हैं उनसे हमने बात की थी कि बीना टैक बाले जो जितने भ थाकि हमारे पास घास भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, घोष है कोछार के लिए आप चाहरे का प्रबंद कीजिए, और मुझे जो भी मैं वीडियो डालूंगा, उसमें कमेंट कीजिए कि भी हमें क्या करना चाहिए और हमारे को स्थाई समाधान बताईएगा So guys वीडियो कैसी लेगी आपको I hope वीडियो अच्छी लेगी वोगी तो वीडियो को लाइक करें कोमेंट करें, शेयर करें जो मेरे चैनल में ने हैं या आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रस कर दें और उसकी नोटिफिकेशन को आल पर सेट कर दें ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे तो गाइज मिलते अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई